दोस्तों, आज हम आपको स्कैल्प माइक्रोपिगमेंटेशन के बारे में दिखाएंगे कि ये कैसे होता है। इन पेशेंट का हमने पहले hair transplant किया हुआ है ग्रेड सेवन में, और जो डोनर एरिया हमने यूज़ किया था वो बैक ऑफ स्कैल्प किया था। अब ये पीछे के बाल जब छोटे रखते हैं तो इनको ऑड सा महसूस होता है, तो उसको camouflage देने के लिए कि वो प्रतीत हो कि वहाँ पे बाल हैं, क्योंकि यहाँ पे हमने इनके काफ़ी सारे ग्राफ्ट यहाँ से निकाल के ना पीछे से ये वाले इस एरिया से इसको आगे की तरफ लगाया हुआ है। आगे दिखाइए, ये सारा का सारा जो एरिया है आगे की तरफ, ये ये सारा का सारा एरिया हमने, इतना एरिया हमने इनका कवर किया था टू डेज़ की सिटिंग में। आज हम आपको दिखाएंगे स्कैल्प माइक्रो पिगमेंटेशन ये कैसे होता है। अब देखिए, कल हमने इनका ये ऊपर का एरिया किया था, आप इसमें डिफरेंस साफ देख सकते हैं। नीचे वालों में आपको जहाँ से बाल निकाले हुए हैं वहाँ पे अलग सा आपको दिखेगा, यहाँ पे आपको ऐसे लगेगा जैसे जैसे बाल हैं। ये हमने कल किया था इनकी सिटिंग। अब हम स्कैल्प माइक्रोपिगमेंटेशन ये प्रोसीजर कर रहे हैं और बड़ी ध्यान से आप देखिएगा। लाइट ऑन कीजिए, वो भी ले लेना आप अपना। ये देखिए, ये ऊपर का हिस्सा हमने कल किया था और आज हम जिस डोनर एरिया से हमने छः सात महीने पहले बाल निकाले थे, अब हम उस डोनर एरिया को camouflage दे रहे हैं ताकि वो ऐसा लगे, जब बिल्कुल छोटे बाल ये रखते हैं तो बीच-बीच में खाली जगह दिखती थी इनको। अब उनको भरने के लिए हम इसको स्कैल्प माइक्रोपिगमेंटेशन कर रहे हैं। देखिए, बहुत बारीक सा नीडल होता है इसमें, जिससे हम ये डॉट डॉट बनाते जा रहे हैं। देखिए, ऊपर का जो कल किया था पोर्शन, उसमें आपको सारे बाल नज़र आ रहे हैं। ये देखिए, तो ये बहुत, इसमें पेशेंट को कोई पेन नहीं है। देखिए पेशेंट कितने कंफर्टेबल हैं, ठीक है। और ये बिल्कुल महीन महीन हम डॉट्स क्रिएट करते जा रहे हैं। और इस प्रोसीजर को हम 48 आवर्स के बाद पेशेंट को बोलते हैं कि दो दिन के बाद वो अपने सर को नॉर्मल तरीके से जैसे धोते हैं वैसे धो सकते हैं, शैम्पू के साथ या पानी के साथ। फर्स्ट टू डेज हम पेशेंट को बोलते हैं कि उन्होंने अभी नहीं धोना है। ये देखिए, अभी हमने कितने सारे डॉट्स इनके बना दिए हैं, ठीक है। इनको इसमें हम डाई लेते हैं और बहुत बारीक नीडल से ये हेयर फॉलिकल जैसे दिखने वाले डॉट्स का क्रिएशन करते हैं।
देखिए तो दोस्तों, अगर कभी भी आपके छिद्दापन है कहीं पे या आपकी डेंसिटी कम है तो आप इस प्रोसेस से आप उसको छिपा सकते हैं। ये देखिए, अब हमने इसको नॉर्मल सलाइन से भी साफ कीजिए। अब आप आपको दिखाएंगे हम कि वो सिर्फ डॉट डॉट आपको नज़र आएंगे जो हमने किए, जो कल किए हुए हैं। देखिए डाई अब जो हमने नीडल से स्लिट्स बनाए थे, डाई उसके अंदर समा गई है, जो कि बिल्कुल आपको ऐसी ही प्रतीत होगी जैसे कि हेयर फॉलिकल ही वो है। देखिए जो हम कर चुके हैं इस एरिया में, आपको देखिए इससे आप कोई भी चीज़ आपने कवर करानी है या छिपाना है, ये camouflage बोलते हैं इसको, कि बाल नहीं होते हैं लेकिन वो बालों जैसे दिखते हैं कि बालों की जड़ें ही हैं ये, जब हम बालों को छोटे कटवाते हैं। तो दोस्तों, आपने जाना होगा स्कैल्प माइक्रो पिगमेंटेशन कितना आसान तरीका है। अगर आपके भी कहीं पे डेंसिटी कम है या आपका डोनर एरिया इतना अच्छा नहीं है कि आपका पूरा हेड कवर हो सके, तो दोस्तों आप इस प्रोसेस के द्वारा ये camouflage आप करवा सकते हैं और अपने जहाँ पे एरिया कम है तो ये घना घना दिखेगा आपको। धन्यवाद दोस्तों।